Ram Ram. हम बात करेंगे आज बालों के बारे में। देखो, जिसको भी ऐसे बाल चाहिए जो कि जिनकी स्कैल्प मजबूत हो, मतलब बाल उखड़े नहीं, बालों की मोटाई बढ़े, थिकनेस बढ़े बालों में, और साथ ही साथ जो बाल हैं हमारे वो बहुत दिनों तक मजबूत बने रहें, और इसके लिए हमें कुछ फूड अपनी डाइट में ऐड करने होते हैं। आज हम उन्हीं फूड्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। सामने के stamina बूस्टर की फ़ोटो तुम्हें दिख रही होगी, नेचुरल है, होममेड है, आयुर्वेदिक है, हम घर पे बनाते हैं। इसको लेने के लिए आठ सौ पचास रुपये का सामने नंबर पे पेमेंट करके घर पे मंगा सकते हो। इसमें वो सारी चीज़ें मिलेंगी जो भी एक, एक इंडिविजुअल के लिए ज़रूरी होती है डेली लाइफ स्टाइल के लिए, चाहे वो stamina हो, स्ट्रेंथ हो, या फिर आप ये कहें एंड्योरेंस हो, सबको बढ़ाने के लिए, ठीक है। फूड के ऊपर डायरेक्ट हम जंप करते हैं। सबसे पहली फूड कैटेगरी है वो है गुड फैट्स की। देखो, जितना भी गुड फैट होता है वो बालों के लिए, बाकी बॉडी पार्ट्स की हम आज बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ बालों की बात करेंगे, ठीक है। तो गुड फैट जो होता है वो जो आपके बाल है, चाहे वो आपके जो जेनेटिक हेयर लॉस होता है, कुछ भी हो, उसके लिए बहुत बेस्ट होते हैं, क्योंकि गुड फैट्स आपके बालों की मजबूती को थोड़ा बढ़ाते हैं, ठीक है। अब गुड फैट्स होते क्या हैं? सबसे पहला जो ऑप्शन होता है वो आपके पास होता है फिश, ठीक है। सैल्मन फिश जो होती है, सैल्मन भाई की बात नहीं कर रहे हैं, सैल्मन फिश जो होती है, सैल्मन निकल रहा है, सैल्मन फिश जो होती है उसका वो जो गुड फैट होता है उसमें, वो बालों के लिए बहुत बढ़िया है, क्योंकि वो सबसे बढ़िया गुड फैट का सोर्स है, Omega 3 का सोर्स है। और अगर वेजिटेरियन हो तो जो सीड्स आते हैं, चाहे वो पंपकिन हो, चाहे सनफ्लावर सीड्स हो, चाहे चिया सीड्स हो, चाहे वो आपके अलसी के बीज हो, ठीक है, ये जितने भी सीड्स आते हैं इनको मिक्स करके अगर आप एक स्पून कंज्यूम करने लगते हो तो ये भी बालों के लिए बहुत बढ़िया रहता है, बालों की मजबूती के लिए। समझ में आ गया। दूसरी फूड कैटेगरी है जिसमें ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हमारी आएंगी। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में क्या होता है? ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स का मतलब होता है, सबसे ज़्यादा होता है मतलब स्पिनच, मतलब पालक। पालक में दमदार आयरन होता है और पालक जो होता है वो आपकी जो स्कैल्प है उसको तो मजबूत कर ही रहा है ताकि, और बालों की लंबाई को भी बढ़ाता है आयरन। आयरन भी हमारी बॉडी के लिए उतना ही ज़रूरी है जितने अदर न्यूट्रिएंट्स। तो दूसरा है हमारे पास स्पिनच, ठीक है। तीसरी फूड कैटेगरी की अगर हम बात करेंगे तो जो पोल्ट्री मतलब मीट सॉरी protein आता है, जैसे कि सबसे बड़ा सोर्स है जो आप अंडा खाते हो, ठीक है। एग्स बहुत बढ़िया, देखो कुछ लोगों को देखा होगा एग्स अप्लाई करते हैं बालों में, एग्स लगाने की जगह अगर आप अंडे जो लगा रहे हो बालों में उसको अगर आप कंज्यूम करने लगो तो बहुत बेनिफिट होगा आपके लिए, ठीक है। अब ये क्या करते हैं, जो एग्स आप खा रहे हो ये बालों को घना करता है, ठीक है। हर एक फूड का एक अलग काम है हमारी बालों की ग्रोथ के लिए, तो जितना भी हेयर की डेंसिटी कम हो रही है उसको सही करेगा ये जो आप अंडा खाते हो, ठीक है। अगले फूड की तरफ अगर जंप करेंगे हम तो अगला फूड है हमारे पास जो हम कंज्यूम करेंगे अपने बालों के लिए, वो होता है ऑर्गन मीट्स। अब जो लोग भी वेजिटेरियन उनके लिए नहीं है, लेकिन जो लोग नॉन वेजिटेरियन है, ऑर्गन के जो मीट्स होते हैं वो हमारे बालों को जड़ से मजबूत बनाते हैं, ठीक है। जितना भी आप देखते हो कि मतलब जो ऑर्गन्स खाते हैं बाहर की कंट्री में देखोगे उनके बालों की मजबूती बहुत ज़्यादा होती है, बाल अलग से साइन करते हैं और बालों की वाकई में उनसे मजबूती आती है। तो अगर आप खाते हो तो हम ये फोर्स नहीं कर रहे हैं, नहीं खाते हो तो मत खाओ, कोई दिक्कत नहीं, बहुत बढ़िया चीज़ है, बट अगर कंज्यूम करते हो तो वो बालों के लिए बहुत बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। आखिरी फूड की तरफ अगर हम, वो फूड है हमारे पास आंवला। आंवला एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी, मिनरल्स भरपूर है। आंवला आप देखो बहुत सारे शैम्पूज़ में भी आता है, लेकिन अगर आप आंवला का चूर्ण जो होता है पानी में घोल के पी सकते हो तो वो बेटर है, या फिर जो कच्चा आंवला आता है वो खाते हो वो बेटर है। तो ये जितने भी फूड थे वो बालों के लिए बहुत हेल्दी है। डेली इनको जिस तरीके से बताए उस तरीके से कंज्यूम करो, इस तरीके से इस्तेमाल करो, बालों की ग्रोथ बहुत बेहतर हो जाएगी। Ram Ram, जय हिंद।